करवा चौथ के दिन महिलाएं निर्जला उपवास रखती है और शाम को पति के हाथों से जल पीकर व्रत खोलती है। लेकिन इस व्रत के अन्य कई महत्वपूर्ण नियम भी होते हैं जिनका पालन इस दिन करना आवश्यक होता है, तभी यह व्रत सफल माना जाता है। तो चलिए जान लेते हैं करवा चौथ के व्रत से जुड़े नियम, इसकी विधि के विषय में। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं व्रत का मुहूर्त। इस वर्ष कार्तिक कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को अर्थात 31 अक्टूबर मंगलवार को रात नौ बजकर तीस मिनट से इस व्रत की शुरुआत होगी और 1 नवंबर को रात नौ बजकर उन्नीस मिनट को इसका समापन होगा। करवा चौथ की पूजा 1 नवंबर को शाम पाँच बजकर चवालीस मिनट से रात सात बजकर दो मिनट के बीच में की जा सकती है। इस दिन चंद्रोदय आठ बजकर छब्बीस मिनट पर होगा। दोस्तों, करवा चौथ के व्रत की शुरुआत सास के हाथ से सरगी लेकर की जाती है, जिसके बाद सुबह स्नान आदि के पश्चात व्रत का संकल्प लिया जाता है। माता रानी से प्रार्थना करके व्रत को सफल बनाने के लिए आशीर्वाद मांगना चाहिए और फिर पूरा दिन निर्जला व्रत धारण करना चाहिए। इसी बीच पूजन सामग्री इकट्ठा करनी चाहिए। गाय के गोबर से अथवा मिट्टी से गौरी तथा गणेश जी की प्रतिमा बनानी चाहिए और माँ गौरी का आवाहन करना चाहिए। माता गौरी को सुहाग का संपूर्ण श्रृंगार चढ़ाना चाहिए। फिर मिट्टी का करवा ले और उसमें गेहूं रखे और उसके ढक्कन में चीनी का बुरा रखे। रोली से करवा पर स्वस्तिक बनाए और शाम को गौरी गणेश की पूजा करे तथा करवा चौथ की व्रत की कथा का श्रवण करे। रात्रि में चंद्रमा को देखकर पति से आशीर्वाद लेकर पति के हाथ से जल पान करके व्रत का पारण करना चाहिए। दोस्तों, करवा चौथ के दिन वास्तुशास्त्र के भी नियमों का पालन करना आवश्यक होता है। इससे वैवाहिक जीवन में सुख शांति बनी रहती है। वास्तुशास्त्र में करवा चौथ से जुड़े कुछ नियम बताए गए हैं जिनके बारे में हम आपको बताएंगे। इनका पालन प्रत्येक स्त्री को अवश्य करना चाहिए। सबसे पहली बात है दोस्तों, करवा चौथ वाले दिन से पहले ही महिलाओं को पूजा की थाली तैयार कर लेनी चाहिए। ध्यान रहे, करवा मिट्टी का ही होना चाहिए। मिट्टी का करवा ही सबसे अधिक शुभ होता है और उस पर लाल रंग का कलावा बांधना चाहिए। करवा चौथ की थाली में घी का दीपक, लाल फूल, कुमकुम, हल्दी, चंदन, मिठाई, शहद, अक्षत, मेवे और पानी से भरा एक कलश अवश्य रखना चाहिए। अगर आप करवा चौथ का व्रत रखती है तो सुबह सूर्योदय से पहले सरगी खाते समय दिशा का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि वास्तुशास्त्र में दिशा का बहुत अधिक महत्व होता है।
शास्त्रों के अनुसार महिलाओं को सरगी खाते समय अपना मुख दक्षिण दिशा की तरफ रखना चाहिए। करवा चौथ के दिन चांद निकलने पर अर्घ्य देते समय महिलाओं को अपना मुख उत्तर पश्चिम की दिशा की तरफ रखना चाहिए, क्योंकि यह दिशा चंद्रदेव की दिशा कहलाती है। इस प्रकार से अर्घ्य देने से चंद्रदेव प्रसन्न होते हैं और समस्त दोष समाप्त होते हैं। करवा चौथ के भोग और व्रत के पारण के लिए आप अपनी सुविधा अनुसार भोग बना सकती हैं, जैसे पूरी, हलवा, चूरमा, दाल, कढ़ी, खीर, सब्जी इत्यादि। लेकिन एक बात का खास ख्याल रखें कि इन भोगों में लहसुन प्याज का प्रयोग न करें। इस व्रत में आप छप्पन प्रकार के भोग भी लगा सकती हैं। किसी प्रकार के खाद्य पदार्थ की इस व्रत में मनाही नहीं है। इन वस्तुओं का न करें दान। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार महिलाओं को इस पर्व पर सुहाग की चीजों का दान नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपकी शादीशुदा जिंदगी में परेशानी बढ़ सकती है। खासतौर पर जिन चीजों को सुहाग का प्रतीक माना गया है, जैसे चूड़ी, बिंदी, सिंदूर, मेहंदी, मंगलसूत्र, बिछुआ, आलता आदि चीजों का दान नहीं करना चाहिए। हालांकि व्रत का पारण करने के बाद या फिर अगले दिन अपनी सास को सुहाग की सामग्री दे सकते हैं, जिससे आपके संबंध में मिठास आएगी। ये भी कहा जाता है कि व्रत के दौरान काली और सफेद चीजों के उपयोग से बचना चाहिए। इसके अलावा व्रत के दौरान सोना नहीं चाहिए। साथ ही तामसिक चीजों का उपयोग भूलकर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसका असर निजी जिंदगी पर पड़ता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से करवा चौथ के व्रत की विधि के बारे में शास्त्रों में बताया गया है। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय मां गौरी जरूर लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।